पवन भीया जो गाह देंगे वो किसी से नहीं हो क्योंकि मतलब उनके उपर साक्षा सरस्वती मा की किरपा और एक बात ये भी है कि जिसको चाह लिए स्टार बना दिये एक गाना आया था कि बदनाम कर दोगी जिसको चाहे उस्टार बना डाले हो और सही बाद है उन्होंने जिसको चाहे जिसके भी सर पर उन्होंने हात रखा है मसरस्वती का हाथ है वो आज कहीं न कहीं बुलंदी पर है शुरूआत में ही आपने सुलिया होगा कि अनुपमायादव ने पवण सिंग को लेकर क्या कहा है जी हाँ अनुपमा यादो जो कह रही है उसमें कहीं से कोई भी तुरुटी नहीं है या यूँ कह लें कि वो सत प्रतिशत सच कह रही है आज तक पवन सिंग ने जिसको चाहा उसे स्टार बना दिया है लेकिन बदले में पवन सिंग को मिली है तो सिर्फ बदनामी वैसे अनुपमा यहाँ यह जरूर कह रही है कि साक्षात मा सरस्वती का हाथ है उन पर और पवन ने जिसे चाहा उसे स्टार बना दिया है यहाँ पर अनुपमा यादो ने पवन सिंग के एक गाने का जिक्र भी किया है वो कहती है नामजोड के बदनाम कर दोगी और इस गाने को जिसने भी सुना सभी यह कहते हैं कि पवन सिंग के लिए और उनकी जितनी भी गर्ल फ्रेंड है या उनसे जुड़े वो लोग जो की उनका नाम लेकर विवाद करते हैं उनके लिए यह गाना सबसे परफेक्ट है वैसे अनुपा मायादों को भी पावस्टार पवन सिंग का पुदीनामेग सौग में साथ मिला